हेलो फ्रेंड्स, आज मैं उपस्थित हूँ काफ़ी दिनों बाद कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में। चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं इस वीडियो में केवल पाँच क्वेश्चन डिस्कस करूँगा और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होंगे, ज़्यादा कठिन नहीं होंगे, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होंगे जो कि आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और प्रीवियस कुछ एग्जाम्स में पूछे गए हैं। जैसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, दो संख्याओं का योग चालीस है तथा उनका अंतर छः है। दो संख्याओं का योग चालीस है तथा उनका अंतर छः है, तो बड़ी संख्या की संख्या क्या होगी? तो देखिए, पहले मैं बेस बताऊंगा कैसे निकालते हैं, अभी तक कैसे निकालते आए हैं, और उसके बाद मैं इसका शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। दो संख्याओं का योग चालीस है, यानी दो संख्याओं का योग मतलब x plus y is equal to कितना है, फोर्टी है। X प्लस वाई कितना है, फोर्टी है, और x माइनस वाई कितना है, सिक्स है। देखिए वीडियो स्किप ना करिएगा, क्योंकि जो मैं बता रहा हूँ ये अभी मैं एक बेसिक मेथड बता रहा हूँ जैसे हम लोग अभी तक करते आए हैं, लेकिन इसके बाद मैं शॉर्ट ट्रिक भी बता दूंगा इसकी, ठीक है। अच्छा ध्यान दीजिए, जब हम लोग देखते हैं दो संख्याओं का योग चालीस है और दो संख्याओं का योग मतलब अंतर जो है वो छः है, तो काटने पर वाई वाई कट जाएगा और टू एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी सिक्स। जब टू एक्स की वैल्यू फोर्टी सिक्स आ जाएगी यानी एक्स की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी थ्री, यानी पहला नंबर आ जाएगा ट्वेंटी थ्री और दूसरा नंबर किसी भी इक्वेशन में रख के हम निकालेंगे तो दूसरा नंबर भी हमारा आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें दो नंबर मिलेंगे, एक ट्वेंटी थ्री मिलेगा और एक सेवनटीन मिलेगा, एक ट्वेंटी मिलेगा, ट्वेंटी थ्री मिलेगा और एक सेवनटीन मिलेगा, जिसमें बड़ा नंबर ट्वेंटी थ्री है। अगर बड़ा नंबर पूछा जाएगा तो बड़ा नंबर हम आंसर दे देंगे और छोटा नंबर पूछा जाएगा तो छोटा नंबर हम आंसर दे देंगे। लेकिन इस तरीके को ना करके, क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा लग रहा है, इस तरीके को ना करके मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ। ट्रिक जो है वो यहीं से निकली हुई है, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई से ही निकली हुई है। लेकिन आप जो लोग कमज़ोर होते हैं, मैथ समझ में नहीं आती है, उनके लिए ये ट्रिक ज़्यादा बेटर रहेगी। चलिए देखते हैं उस ट्रिक को। <clears throat> ट्रिक ये है कि योग दिया है और अंतर दिया है और बड़ी संख्या निकालनी है। देखिए दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इसमें, या तो बड़ी संख्या पूछेगा या छोटी संख्या पूछेगा। बड़ी संख्या निकालना है तो क्या करिए, चालीस और छः को ऐड करके आधा कर दीजिए, यानी चालीस और छः को ऐड करके आधा कर दीजिए, कितना हो गया, चालीस छः फोर्टी सिक्स, यानी छियालीस को आधा करेंगे तो तेईस आएगा। कितना आएगा, तेईस आएगा। एक ही तरीका, जब बड़ी संख्या पूछी जाए, जब बड़ी संख्या पूछी जाएगी तो क्या करेंगे, जोड़ के आधा कर देंगे, ये बड़ी संख्या हो गई। अच्छा छोटी संख्या अगर पूछी जाती, बाई चांस अगर छोटी संख्या पूछी जाती, अगर छोटी संख्या पूछी जाती तब क्या करते, तब इन्हीं नंबर्स को माइनस कर देते हैं, इन्हीं नंबर को क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं और आधा कर देते हैं। तो कितना आ गया आप सभी देख रहे हैं, और ज़्यादा नहीं है, प्रैक्टिकली है। जिनको मैथ समझ में आती है, जिन्होंने इंटर मैथ से किया होगा, उनको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, वो मतलब लॉन्ग मेथड से भी बहुत जल्दी कर लेंगे। लेकिन जिनको मैथ नहीं समझ में आती, जिनके क्वेश्चन बिल्कुल छूने का मन नहीं करता है, उनके लिए ये ट्रिक है। तो चालीस में छः गया चौंतीस, चौंतीस का आधा करेंगे तो सत्रह, यानी हमारा जो है छोटी संख्या कितनी आ जाएगी, सत्रह। लेकिन हमें बतानी क्या थी, बड़ी, तो इसलिए मैंने बताया आपको निकाल के, तो ट्वेंटी थ्री इसका आंसर होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दो संख्याओं का योग छत्तीस है, इनका अंतर बारह है। ध्यान से देखिएगा, दो संख्याओं का योग छत्तीस है और इनका अंतर बारह है और छोटी संख्या ज्ञात करनी है। तो मैंने बताया छोटी संख्या ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, छत्तीस से बारह को माइनस कर देंगे और उसको दो से डिवाइड कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर अपॉन टू, कितना हुआ, बारह। इसका आंसर कितना आ जाएगा, बारह। यानी छोटी संख्या हमारी क्या आ जाएगी, छोटी संख्या हमारी बारह आ जाएगी। अगर बड़ी संख्या निकालते तो ऐड कर देते, ऐड करने पे हमारा कितना आता, फोर्टी एट आता, फोर्टी एट को आधा करते तो हमारा चौबीस आता, यानी बड़ी चौबीस है और छोटी बारह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ज़्यादा नहीं, केवल पांच क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, पहला पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट में पांच क्वेश्चन होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो संख्याओं का योग सोलह है, उनका अंतर दो है और संख्याओं का गुणनफल निकालना है। संख्याओं का गुणनफल निकालना है, यह क्वेश्चन SSC के दिल्ली पुलिस में पूछा गया है। अब योग और अंतर से हमें गुणनफल निकालना है, अब बल निकालना है। अब बच्चे, कुछ बच्चे जो कमज़ोर बच्चे हैं वो कंफ्यूज हो जाएंगे कि अभी तक तो हमने योग और अंतर सीखा था, मतलब प्लस और माइनस सीखा था, लेकिन मल्टीप्लाई तो सीखा नहीं। तो मल्टीप्लाई सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप दोनों नंबर निकाल लीजिए और उसके बाद जो है हम <clears throat> गुणनफल कर देंगे उनका। तो दो संख्याओं का योग सोलह है, तो सोलह और अंतर ये है, अगर इसको बेसिक मेथड से लगाएंगे तो x plus y is equal to sixteen और एक्स माइनस वाई, ये सब हमें नहीं करना है, ये सब हमें नहीं करना है, ये सब बिल्कुल नहीं करना है। डायरेक्ट करिए, बड़ी संख्या निकाल लेंगे पहले, तो दोनों को जोड़ के आधा करेंगे, कितना आ जाएगा हमारा, अरे सोलह दो अट्ठारह को डिवाइड करेंगे दो से आ जाएगा नौ, और छोटी संख्या निकालेंगे सोलह माइनस दो अपॉन, इसका आंसर कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। इसका कितना आ जाएगा, सात। तो दो आंसर आए, छोटी संख्या कितनी आई, छोटी आई सात, बड़ी आई नौ, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, हमारा आंसर सिक्सटी थ्री आ गया। बहुत ही सिंपल तरीका है और इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यहाँ तक कि UPSI में भी ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ज़्यादा हो कठिन नहीं होते हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ बच्चों को कठिन लगने लगते हैं ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दो संख्याओं का योगफल आठ है। अब बोला गया है दो संख्याओं का योगफल आठ है। जरिए इसको बड़ा ध्यान से देखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा पूछा गया है SSC के एग्जाम्स में, Other Exams में भी बहुत सारे पूछा गया है। ये दो संख्याओं का योगफल आठ है, मतलब उनका सम दिया हुआ है कितना है, आठ है, उनका सम कितना है, आठ है, और उनका गुणनफल मतलब एक्स वाई क्या है हमारा, एक्स वाई हमारा फिफ्टीन है, एक्स वाई क्या है, फिफ्टीन है। अच्छा, बोला गया है कि उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा, उनके व्युत्क्रमों का योगफल मतलब हमें बताना है वन अपॉन वाई और वन अपॉन एक्स, दोनों वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई का सम कितना आएगा। तो ध्यान से देखिएगा, अगर हम इन दोनों को डिवाइड कर दें, एक्स प्लस वाई और एक्स वाई को डिवाइड कर दें, तो ये क्या हो जाएंगे, ये दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में सेपरेट हो जाएंगे। मतलब एक बार एक्स के अपॉन में एक्स वाई आएगा और एक बार वाई के अपॉन में एक्स वाई आएगा। इसको मैं नेक्स्ट स्टेप में लिख के बताता हूँ। एक बार एक्स के अपॉन में एक्स वाई आएगा और एक बार वाई के अपॉन में एक्स वाई आएगा। तो बहुत सी ध्यान से देखिएगा, यहाँ हमने काट दिया वाई और यहाँ हमने काट दिया एक्स, तो यहाँ वन अपॉन वाई बचा और यहाँ बचा वन अपॉन एक्स, यही तो हमें निकालना था। अच्छा, इसकी वैल्यू कैसे आई, इसकी वैल्यू कैसे आई, one upon y plus one upon x की वैल्यू कैसे आई, हमने इन दोनों को क्या किया, डिवाइड किया, यानी one plus x plus y और एक्स वाई को क्या किया, डिवाइड किया, यानी एक्स प्लस वाई कितना था, एट, और गुणनफल कितना था, फिफ्टीन, यानी हमारा आंसर क्या होगा, आठ बटे पंद्रह। यानी आठ बटे पंद्रह को हम डिवाइड करें तो ये हमारा x one upon x plus one upon y की value upon x plus one upon y की वैल्यू आ जाएगी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा आठ बटे पंद्रह। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं, दो संख्याओं का योगफल और गुणनफल दिया हुआ है, सेम वही क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योगफल और गुणनफल दिया हुआ है, योगफल ग्यारह है और गुणनफल अट्ठारह है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसके व्युत्क्रमों का आंसर कितना हो जाएगा, व्युत्क्रम का योग का आंसर, ये ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा, योग है, अगर यहाँ पर योगफल पूछा जाएगा तो यहाँ पे योग होगा, अगर यहाँ पे अंतर होगा तो यहाँ पे भी अंतर होगा, ध्यान दीजिएगा। योगफल कितना है, योगफल हमारा ग्यारह है क्रमशः और गुणनफल हमारा अट्ठारह है, तो ग्यारह बटे अट्ठारह इसका आंसर हो जाएगा, ग्यारह बटे अट्ठारह। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन पसंद आए होंगे। ज़्यादा नहीं, मैंने केवल पाँच क्वेश्चन कराए हैं, डेली पाँच क्वेश्चन मैं कराऊंगा। अगर एक महीने में करा दिए लगातार तो थर्टी इंटू फाइव यानी वन फिफ्टी क्वेश्चन आपके पास हो जाएंगे, जिनको आप रिवाइज कर सकते हैं। और ज़्यादा बड़ी वीडियो होगी नहीं, दस मिनट के आसपास की वीडियो होगी। आप पांच क्वेश्चन डेली देखिएगा, आपका रिवाइज होता रहेगा, यानी माइंड जो है चलता रहेगा, कुछ ना कुछ माइंड में कुछ ना कुछ मैथ की कैलकुलेशन चलती रहेगी। ठीक है, thank you.